Welcome to my channel. आज इतिहास के सन मौर्य साम्राज्य के इतिहास है जिसके पन्ने को आज हम लिए हुए हैं। इसमें देखेंगे कि चंद्रगुप्त मौर्य 323 ईस्वी पूर्व से लेकर दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व तक का इनका कार्यकाल रहा है। यहाँ चंद्रगुप्त मौर्य 323 से दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व तक रहे हैं, जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य से सहायता लिया हुआ था और चाणक्य की सहायता से ही अंतिम नंद वंश के जो शासक थे घनानंद की हत्या कर दिए और हत्या करके मौर्य साम्राज्य की स्थापना करने का काम किए थे। मेगास्थनीज यूनानी शासक सेल्यूकस निकेटर का राजदूत के रूप में था। तो मेगास्थनीज के अनुसार अगर कहा जाए, उनके पुस्तक के अनुसार कहा जाए तो भारतीय समाज सात जातियों में बटा हुआ था तथा भारत में उस समय दास प्रथा का प्रचलन था। ऐसे तो दास प्रथा का जिक्र आप देखेंगे कि सबसे पहले पुर्तगाल के लिस्बन नामक जगह पे दासों के खरीद बिक्री का जिक्र मिलता है, तो ऐसे भारत में भी दास प्रथा का प्रचलन था उस समय। और इस तरह से यूनानी ग्रंथों से चंद्रगुप्त मौर्य के लिए सेंड्रोकोटस तथा एंड्रोकोटस का नाम का प्रयोग जो किया गया है, सर्वप्रथम अगर हम इस प्रयोग को समझते हैं, जिसमें सर्वप्रथम सर विलियम जोन्स ने सेंड्रोकोटस की पहचान अगर किया है कि सेंड्रोकोटस कौन था, तो वह सेंड्रोकोटस का पहचान चंद्रगुप्त मौर्य से किया गया था। चंद्रगुप्त ने के जो भी शत्रु थे, शत्रुओं के विरुद्ध चाणक्य की कूटनीति का वर्णन विशाखादत्त नामक एक पुस्तक है, उन विशाखादत्त द्वारा लिखा हुआ है मुद्रा राक्षस पुस्तक, जिस मुद्रा राक्षस में मिलता मिलता है। 305 ईस्वी पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने तत्कालीन यूनानी शासक सेल्यूकस निकेटर को पराजित किया और संधि हो जाने के पश्चात सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त से 500 हाथी लेकर बदले में ए, जो एरिया हेवांत, आर्कोशिया और इसके साथ साथ अगर कहा जाए कि आर्कोसिया गंधार था, जेरोसिया बलूचिस्तान, पेरीपे पेनिसदाई जो काबुल कहा जाता है आज के क्षेत्र में, ये क्षेत्र मिला हुआ था। इस संधि के फलस्वरूप देखा जाए तो सेल्यूकस ने अपनी पुत्री हेलेना का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से कर दिया था। संधि में वर्णन हुआ था। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने समय में जैन भिक्षु भद्रबाहु से शिक्षा लेकर श्रवणबेलगोला में काया क्लेश यानी जो संलेखना पद्धति के नाम से प्राण त्याग करने का काम किए थे। अब है बिंदुसार जो दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व से लेकर दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व तक अपना राज्य करते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के पश्चात उनका पुत्र बिंदुसार गद्दी पर बैठा हुआ था। इसके बाद यूनानी लेखकों ने इसे अमित्रोचेटक यानी अमित्रघात भी कहा है, उसे सिंहसेन भी कहा जाता है। बिंदुसार आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। इसके दरबार में डायमेकस आया था जो सीरिया के शासक एंटियोकस का राजदूत था। प्लिनी के अनुसार मिस्र के शासक जो थे यहाँ टालमी द्वितीय फिलाडेल्फस नामक अपना एक राजदूत बिंदुसार के दरबार में आए हुए थे। अब हम अशोक का जिक्र करते हैं, जिसमें दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व से लेकर दो सौ बत्तीस ईस्वी पूर्व तक अशोक राजा रहे हैं, सम्राट रहे हैं भारत के, जो महत्वपूर्ण सम्राट के रूप में जाने जाते हैं। तो अशोक ने दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व में ही सिंहासन प्राप्त कर लिया था, परंतु चार वर्षों तक गृह युद्ध में रहने के कारण अशोक जो थे, इनका वास्तविक राज्याभिषेक दो सौ उनहत्तर ईस्वी पूर्व में ही हुआ था। राज्याभिषेक से पूर्व अशोक उज्जैन का गवर्नर थे। मास्की और गुजरा अभिलेख में उनका नाम अशोक तथा पुराणों में अशोक वर्धन मिलता है। अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष पर अर्थात दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में अशोक ने कलिंग पर, जो यहाँ कलिंग पर आक्रमण किया हुआ था, जिसमें अशोक ने आगे इसमें जिक्र है कि अशोक ने उपगुप्त नाम से के बौद्ध भिक्षुओं से बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी। अशोक की माता का नाम सुभद्रांगी के नाम से जाना जाता है। और इसके बाद अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को श्रीलंका भेज दिया था। अशोक कालीन अभिलेख में अगर हम देखें तो अशोक प्रथम भारतीय सम्राट था जिसने अपने अभिलेख के सहायता से सीधे अपनी प्रजा को संबोधित करने का काम किए थे। इसके बाद अगर हम देखते हैं कि अशोक कालीन अभिलेख जो है अशोक प्रथम यानी भारतीय सम्राट था जिसने अपने अभिलेख की सहायता से सीधे अपनी प्रजा को संबोधित किया था। मास्की गुर्जरा जो उद्गोलम तथा नेतुर लघु शिलालेख में अशोक ने के वास्तविक नाम का उल्लेख है, जबकि अन्य शिलालेखों में अशोक का नाम देवाना प्रिय देवानम प्रिय के नाम से जाना जाता है। इसके बाद कर्ण वंश की स्थापना होती है और कर्ण वंश की स्थापना के बाद कहा जाता है कि यहाँ वासुदेव ने पचहत्तर ईस्वी पूर्व में कर्ण वंश की स्थापना की।
पुनः यहाँ शिलालेख में अशोक का नाम देवानी देवानी प्रियम मिलता है। अशोक के अभिलेख की अगर हम बात करते हैं तो इसमें इनका शिलालेख, स्तंभ लेख और गुहा लेख, जिसमें शिलालेख में दो हिस्से दिए गए हैं, दीर्घ शिलालेख है, लघु शिलालेख है।
इस वंश में केवल चार शासक हुए, जिसमें वसुदेव, भूमिमित्र और
स्तंभ लेख में दीर्घ स्तंभ लेख है और लघु स्तंभ लेख है, यानी इस तरह के जो शिलालेख है अशोक के समय में लिखे गए हैं, दर्शाए गए हैं, जो आज भी उपलब्ध है। शिलालेख में जिसे हम रॉक एडिक्ट के नाम से जानते हैं, तो शिलालेख पहाड़ों को काटकर शिलाखंडों को समतल कर कर उस पर उत्कीर्ण किया जाता था, यानी उस पर खुदाई करके लिखा जाता था। बृहद शिलालेख जो है मेजर रॉक एडिक्ट्स है। शिलालेख चौदह विभिन्न ले, लेखों का एक समूह है जो आठ विभिन्न स्थानों से प्राप्त किए गए हैं और इन स्थानों के नाम इस प्रकार हैं। अगर हम सभी का नाम देखते हैं तो सबसे पहले शाहबाज शाहबाजगढ़ी है जो पेशावर जिले में स्थित है, पेशावर जो आज पाकिस्तान में है। मानसेहरा है, हजारा जिले में स्थित है। कालसी जगह है जो उत्तराखंड के देहरादून जिले में अवस्थित है। गिरनार है जो काठियावाड़ में जूनागढ़ के समीप स्थित गिरनार पहाड़ी पे है। धौली है उड़ीसा के पुरी जिले में स्थित गांव है। जौगढ़ का नाम देखेंगे कि उड़ीसा के गंजाम जिले में स्थित है। एरागुडी है आंध्र प्रदेश के करनूल जिले में स्थित है। सोपारा है महाराष्ट्र प्रांत के जो थाना जिला है, थाने जिले में सोपारा नामक स्थान है। तो इस तरह से अब यहाँ अशोक के शिलालेख में वर्णित विषय वस्तु जो है, जैसे शिलालेख है, यानी कि
ये स्थिति है। उसके बाद सतकर्णी वंश में अगर हम कहें कि हाल के हाल के समय में इनका विषय वस्तु है प्रथम, अगर शिलालेख की बात किया जाए तो इसमें विषय क्या था, तो पशु बलि की निंदा करना था। इसके बाद संपूर्ण प्रजा मेरी संतान की तरह है, इस बात को यहाँ जिक्र किया गया था। फिर द्वितीय शिलालेख में क्या है कि चोल, पांड्य, सतीय पुत एवं चेर यानी केरल पुत की चर्चा की गई थी। पशु चिकित्सा, मानव चिकित्सा और लोक कल्याणकारी कार्य की बात यहाँ कही गई थी। तृतीय शिलालेख में अगर हम देखेंगे तो तृतीय में राजकीय अधिकारियों युक्त को हर पांचवें वर्ष दौरा करने का आदेश दिया गया था। चौथा में है धर्मचारण से भे, भेरी घोष धम घोष में बदल गया। पांचवा था धम्म महापात्रों की नियुक्ति के विषय में बात की गई थी। गौतमीपुत्र शातकर्णी जो थे, इसके समय में माता बलश्री के नासिक अभिलेख से प्राप्त हुआ है, जो नासिक अभिलेख में इसे एकमात्र ब्राह्मण एवं अद्वितीय ब्राह्मण कहा गया है। गौतमी शातकर्णी के उत्तराधिकारी वशिष्ठ पुत्री जो पुलुमावी ने अपनी यहाँ राजधानी में स्थापित किया हुआ था।
फिर यहाँ आठवें अभिलेख की अगर हम बात करें, यानी छठे अभिलेख अभी है, तो छठे अभिलेख में इसमें आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी गई है।
इसके बाद देखेंगे जो मैंने यहाँ पे वर्णन किया हुआ था कि
आम जनता किसी भी समय राजा से मिल सकती है, इस बात का जिक्र किया गया है। सातवें अभिलेख में क्या कहा गया है कि सभी पंथों के मध्य आत्मनियंत्रण और मन की पवित्रता होनी चाहिए। आठवें अभिलेख में क्या है कि सम्राट की धम्म यात्रा का वर्णन किया गया है, बोध गया के भ्रमण का भी उल्लेख किया गया है। फिर वही नौवां अभिलेख है, नौवां अभिलेख में धम्म समारोह की चर्चा की गई है और साथ में सभी भेंट और शिष्टाचार का उल्लेख भी नौवें अभिलेख में किया गया है। इसके बाद अगर दस, दसवें अभिलेख की बात करेंगे तो दसवें अभिलेख में आपका क्या है कि दसवें अभिलेख में है कि इसमें अशोक ने आदेश दिया था कि राजा तथा उच्च अधिकारी हमेशा प्रजा के हित में ही सोचेंगे, क्योंकि इसमें और भी बात कही गई कि इसमें ख्याति एवं गौरव की निंदा की गई है तथा धम्म नीति की श्रेष्ठता पर बल दिया गया है। ग्यारहवां अभिलेख में है कि धम्म विजय की विशेषता का वर्णन किया गया है। वहीं बारहवां अभिलेख में है कि सर्वधर्म सम्मान संभाव एवं स्त्री महापात्र की महामात्र की चर्चा यहाँ की गई है। इसके बाद आप तेरहवां अभिलेख का जिक्र करेंगे, जिसमें देखेंगे कि कलिंग युद्ध का वर्णन इसमें किया गया है, जो पड़ोसी राज्यों का वर्णन इसमें है। इसके साथ अपराध करने वाली आटविक जातियों का भी उल्लेख इसमें किया गया है। चौदहवां अभिलेख, इसमें चौदहवां शिलालेख में अशोक ने जनता को धार्मिक जीवन बिताने के लिए प्रेरित किया है। अब लघु शिलालेख क्या होते हैं, तो इसमें जो वर्णन किया गया है कि लघु शिलालेख चौदह शिला शिलालेखों के मुख्य वर्ग में सम्मिलित नहीं है और इस कारण इन्हें लघु शिलालेख भी कहा गया है। अशोक का बौद्ध होने का सबसे पहले अगर सबल प्रमाण है तो उसका भाब्रू यानी बैराट राजस्थान का जो वर्णन देखेंगे से प्राप्त लघु शिलालेख है, जिसमें अशोक स्पष्टतः बुद्ध धर्म तथा संघ का अभिवादन भी करते हैं, अर्थात ये बुद्ध का भी, धम्म का भी और संघ का भी अभिवादन करते हैं। अब इसके बाद हम जिक्र करेंगे स्तंभ लेखों के बारे में, यानी पिलर एडिक्ट के बारे में। तो पिलर एडिक्ट में क्या है कि स्तंभ लेखों की संख्या सात है, जो छह विभिन्न स्थानों में पाषाण स्तंभों पर उतर उत्कीर्ण पाए गए हैं, जिसमें सबसे पहला है प्रयाग स्तंभ लेख। प्रयाग स्तंभ लेख में क्या है कि यह पहले कौशाम्बी नामक जगह पर स्थित था।
इस स्तंभ लेख को अकबर ने इलाहाबाद के किले में स्थापित कराया था। इसके बाद दूसरा क्या है स्तंभ लेख में कि दिल्ली टोपरा है। तो दिल्ली टो, टोपरा में यह स्तंभ लेख फिरोज फिरोज शाह तुगलक के द्वारा टोपरा यानी अम्बाला हरियाणा में से दिल्ली लाया गया था। इसके बाद तीसरा है लौरिया अरेराज, यानी लौरिया अरेराज जो जगह का नाम है कि बिहार के चंपारण जिले में अवस्थित है, यह लौरिया अरेराज है। लौरिया नंदगढ़ नंदनगढ़ है, बिहार के चंपारण जिले में यह भी स्थित है। रामपुरवा जो है यह भी स्तंभ लेख बिहार के चंपारण जिले में स्थित है। दिल्ली मेरठ की बात अगर करें तो इस स्तंभ लेख को दो को भी फिरोज शाह तुगलक के द्वारा मेरठ से दिल्ली लाया लाया जाने का काम किया गया। इसके बाद अगर आप लघु स्तंभ लेखों की बात करेंगे कि अशोक की राजकीय घोषणाएं तथा जिन स्तंभों पर उत्कीर्ण है उन्हें साधारण तौर पर अगर हम कहें तो लघु स्तंभ लेख भी इसको कहा जाता है। वे निम्नलिखित स्थानों पर मिलते हैं, जिसमें सबसे पहला सांची का नाम देखेंगे कि रायसेन में है, यानी मध्य प्रदेश राज्य है। सारनाथ यानी बनारसी है, उत्तर प्रदेश राज्य में अवस्थित है। कौशाम्बी है, इलाहाबाद के समीप, यह भी उत्तर प्रदेश में है। रुमिनदेई नेपाल की तराई में अवस्थित है। इसके बाद निगलीवा जो है, जो निगाली सागर नेपाल में अवस्थित है। इसके साथ साथ सांची और सारनाथ की बात अगर किया गया तो सारनाथ लघु स्तंभ लेखों में अशोक अपने महामात्रों को संघ भेद रोकने का आदेश देने का भी काम करते हैं। इसके बाद अगर हम कौशाम्बी की बात करें कि कौशाम्बी तथा प्रयाग के स्तंभ स्तंभों में अशोक की रानी कारुवाकी तथा उसके पुत्र तीवर का उल्लेख है, इसे रानी का अभिलेख भी कहा गया है। इसी तरह से गुहा लेख की बात किया जाए, यानी कि केव इंस्क्रिप्शंस की बात कर, करते हैं, यह सभी अभिलेख प्राकृत भाषा तथा ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। ये केवल दो अभिलेख शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा की लिपि खरोष्टी में अवस्थित है। बराबर की पहाड़ियों में अशोक ने आजीवक संप्रदाय के लिए चार गुफाओं का निर्माण कराया है, जिसके नाम कर्ण, चौपार, सुदामा तथा विश्व झोंपड़ी के नाम से जाना जाता है। अर्थात ये चारों नाम को गौर से देखेंगे कि पहला नाम है कर्ण, दूसरा है चौपार, तीसरा है सुदामा और चौथा है विश्व झोंपड़ी। इस तरह से मौर्य प्रशासन का अगर हम बात करते हैं कि मौर्य प्रशासन किस प्रकार का था, तो मौर्य प्रशासन के शीर्षस्थ अधिकारी तीर्थ महामात्य कहलाते थे। ऐसे अधिकारियों की संख्या कुल अठारह थी। प्रमुख तीर्थ अधिकारी कौन थे? तो इसमें सबसे पहले समाहर्ता होते थे। आज भी समाहर्ता का पद है जो डीएम कहा जाता है। राजस्व विभाग का सर्वोच्च अधिकारी होते थे उस समय, जो वित्त मंत्री यानी कर संग्राहक के रूप में जाने जाते थे। दूसरे अधिकारी के रूप में सन्निघाता होते थे। सन्निघाता जो राजकीय कोषागार का प्रधान अधिकारी कहे जाते थे। अर्थात राज, राजकीय जो कार्य होता था इसमें जो कोषाधा कोषाध्यक्ष होते थे इन्हीं को यहाँ सन्निधाता कहा जाता था। इसके बाद है कर्मांतिक। कर्मांतिक का मतलब होता है उद्योग धंधों का प्रधान निरीक्षक। जो उद्योग धंधे चलते थे राज्य में उसका निरीक्षण करना, निरीक्ष निरीक्षण करना एक कर्मांतिक का काम होता था। इसके बाद कर्मांतिक के बाद अंतःपाल होते थे। अंतःपाल का काम होता था कि सीमावर्ती दुर्गों की रक्षा, जो भी समीप में जो भी दुर्ग होते थे सभी दुर्गों की रक्षा करना यह अंतःपाल का काम होता था। व्यवहारिक जो होते थे दीवानी न्यायालय का प्रमुख न्यायाधीश तीर्थ के पश्चात अधिकारी क्रम के अध्यक्ष का स्थान था तथा इनकी संख्याएं कुल सत्ताईस थी। कुछ प्रमुख अध्यक्ष के रूप में अगर हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ अधिकारी और विभाग का हम अलग अलग बंटवारा करते हैं तो सीताध्यक्ष होते थे या कृषि विभाग के अध्यक्ष को सीताध्यक्ष कहा जाता था। पौतवाध्यक्ष होते थे, माप तौल के अध्यक्ष को पौतवाध्यक्ष के नाम से जाना जाता था। फिर यहाँ लक्षणाध्यक्ष होते थे तो मुद्रा टकसाल का प्रधान होते थे, उसे लक्षणाध्यक्ष के नाम से जाना जाता था। पुनः यहाँ पण्याध्यक्ष होते थे, व्यापार वाणिज्य का अध्यक्ष होते थे, विवाताध्यक्ष होते थे, चरगाहों का अध्यक्ष होते थे, आकाराध्यक्ष होते थे, खानों के अध्यक्ष को कहा जाता था। फिर यहाँ राज्य की कई प्रशासनिक इकाइयों में राज्य बटा हुआ था। अशोक के समय पांच प्रांतों का उल्लेख मिलता है। प्रांतों का शासन प्रांतीय प्रशासक के अधीन ही होता था। अशोक के अभिलेख में उन्हें कुमार का आर्यपुत्र भी कहा गया है और जो अशोक के अभिलेख है उसमें कहा गया है कुमार का कुमार का आर्यपुत्र। इस तरह से प्रांतीय और स्थानीय शासन में हम देखते हैं कि प्रांत और राजधानी, किस प्रांत का राजधानी कहाँ था, तो उत्तरापंथ जो प्रांत था इसकी राजधानी उस समय तक्षशिला हुआ करता था। फिर अवंती राष्ट्र होता था, इसकी राजधानी उज्जैनी था। कलिंग प्रांत था, इसकी राजधानी तोसली नामक स्थान पे था। फिर इसके बाद दक्षिणापंथ राज्य की बात करें तो दक्षिणापंथ राज्य जो था सुवर्णगिरी के स्थान पे इसकी राजधानी था। और फिर प्राची की बात करते हैं, यानी पूर्वी प्रदेश के रूप में प्राची होता था, तो प्राची का राजधानी पाटलिपुत्र होता था, या अर्थात पटना जो आज आधुनिक नाम से जाना जाता है वो उस समय पाटलिपुत्र होता था। उस समय के न्याय व्यवस्था किस प्रकार का था, तो न्याय व्यवस्था का जिक्र करते हैं तो मौर्य न्याय व्यवस्था कठोर थी तथा न्यायालय की सर्वोच्च शक्ति सम्राट के हाथों में निहित होती थी। न्याय का उद्देश्य सुधारवादी न होकर आदर्शवादी हुआ करता था। अर्थशास्त्र में दो प्रकार के न्यायालय का वर्णन किया गया है। दो प्रकार के न्यायालय कौन कौन से हैं, तो जैसे आप देख रहे हैं कि धर्माध्यक्ष न्यायालय है, धर्म धर्म स्थलीय न्यायालय है, और दूसरा है कटक शोधन न्यायालय। जो दो तरह के न्यायालय होते थे। गुप्तचर व्यवस्था किस प्रकार की थी उस समय, तो यह विभाग एक पृथक अमात्य के अधीन रखा गया था, जिसे महामात्य सर्प भी कहा गया है। एक स्थान पर कार्य करने वाले जो गुप्तचर होते थे, वैसे गुप्तचर को संस्था और भ्रमणशील गुप्तचर को संचार के नाम से जाना जाता था। मन अर्थात यहाँ कहने का अर्थ है कि जो भ्रमण करके सूचनाओं को एकत्र करते थे उसे संचार कहा जाता था, और एक स्थान पर जो सूचनाओं को इकट्ठा करते थे उनको संस्था कहा जाता था। पुरुष गुप्तचरों को संति के नाम से जाना जाता था, तीसरा तथा शरद कहा जाता था। स्त्री गुप्तचर जो होती थी इनको ब्रिसली कहा जाता था, भिक्षुकी कहा जाता था तथा परिव्राजक के नाम से जाना जाता था। नाम याद रखेंगे कि पुरुष गुप्तचर संति, तृष्णा और शरद, स्त्री गुप्तचर जो होते थे ब्रिसली, भिक्षुकी और परिव्राजक होते थे। आर्थिक व्यवस्था उस समय का कैसा था? तो चंद्रगुप्त के समय सौराष्ट्र प्रांत के राज्यपाल पुष्य पुष्यगुप्त वैश्य ने सुदर्शन झील का निर्माण कराया था, जिसकी जानकारी जूनागढ़ अभिलेख में प्राप्त होता है। अशोक के समय सौराष्ट्र के राज्यपाल तुषाप ने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार करवाया था तथा पानी के निकास के लिए नहर का भी निर्माण करवाया था। इसके बाद अशोक के समय जो मैंने अभी बताया कि यहाँ पानी के निकास के लिए नहर का भी निर्माण कराया गया था। राजकीय भूमि जो होते थे, राजकीय भूमि प्रधान अधिकारी सीताध्यक्ष कहलाते थे। दास कर्मकारों और कैदियों की मदद से कृषि कार्य करवाता था। किसान अपनी उपज के एक बटा छः से एक बटा चार भाग तक भूमि का राज्य को देने का काम करते थे, यानी जो भी भूमि का कर होता था या टैक्स के रूप में इतना दिया जाता था। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में अगर हम देखें तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में विस्तृत मुद्रा मुद्रा प्रणाली की चर्चा यहाँ की गई है, जिसमें विभिन्न प्रकार के सिक्कों का, पर्ण का, सुवर्ण का, करसावर्ण का, मासक का, कंकाड़ और अर्धकार का काड़ का उल्लेख किया गया है। तो इस तरह से आप लोग देखें कि मौर्यकालीन इतिहास का क्या स्थिति रहा, जो आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम को ध्यान में रखते हुए सारे प्रश्नों को लिया गया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मैं एक बार फिर से आपको thanks for watching this video.